सूरा मेरे मज़ पमान तठन फिर में जिखा पदिंसमादियानी बुद्धन समन्संग का जो कंसेप्ट है और समन्संग जो विचार पुराना और जो पुरानी नियमावली है उसके अधार पे जब समन्संग अपना निर्णय करता है अपना काम करता है उसी विचार को आगे बढ़ाता है जो महा पुरिसों का विचार है और जिनकी कामियावी गरन्टी है तो समन्संग के इस विचार से बहुत सारी चीजें उतल पुतल हो रही हैं बदल रही हैं लोगों में, संग्ठनों में और इस विचार के विरोध में और जो इस विचार से अंजान है जिनको जानकारी नहीं है उनमें बहुत जादा उथल-पुतल है, हलचल है, घवराहट है और सुखद भावनावी है जो समझ रहे हैं वो बहुत जादा सुखी भी है यहाँ दो घटनाओं का जिक्र मैं करूंगा, कंसेप्ट के साथ साथ कंसेप्ट क्या है, कंसेप्ट है एक लाइन का, जुडएंगे जीतेंगे ये कंसेप्ट का जो नियम है जुडएंगे जीतेंगे, ये सननतन है सननतन मतलब सननतनों यानि सनातन यानि मुझ से लेके और यूनिवर्स में बहार कहीं तक भी ये नियम बिलकुल सच है और सदा रहेगा जुड़ेंगे तो पावर बनेगी जुड़ेंगे तो सक्ती बनेगी जुड़ेंगे तो सनक्षन मिलेगा जुड़ेंगे तो सुख मिलेगा जुड़ेंगे तो ब्यापार बढ़ेगा जुड़ेंगे तो जिंदे रहेंगे जुड़ेंगे तो लड़ेंगे और जुड़ेंग तो जीतेंगे यानि जुड़ना प्रमुख है यह एक लाइन का कंसेप्ट है एक लाइन का सार है एक लाइन की बात है पर इस एक लाइन के चार सद्दों की बात को समझने में व्यक्ति का जीवन चला जाता है और समझ नहीं पाता इसलिए बार बार समझाना पड़ता है योगो योगो से समझाना पड़ता है और योगो योगो तक जब तक मनुझ से रहेंगे समझाते ही रहेंगे जो लोग समझ जाएंगे वो लोग समझाएंगे और जो नहीं समझे उनको समझाना पड़ेगा जो फिर समझ जाएंगे वो संग को खतम कर देंगे क्योंकि सांथ बैटने से जोड़ने जोड़ने की प्रिक्रिया बंद हो जाती है किसी के उपर रहना नहीं है अपने उपर ही सारे काम करने हैं अपने साथ ही करने हैं अपने आप ही करने हैं इस एक लाइन की जो सार है एक लाइन का जो सनातन नियम है ज जो लोग अपने दुखों को दूर करना चाहते हैं वो इसमें लगे हुए हैं और जिन्हों ने अपने दुख दूर कर लिये एपनी सुक्षा कर ली उनका यही मंत्र है जुड़ेंगे बचे रहेंगे, जुड़ेंगे, जीतेंगे, इस पर बहस की जा सकती है, इस पर बात की जीता नहीं चाहे कोई कुछ भी कहे तो हम यहां अपने समण लोगों को इखटा करने के लिए जुड़ने के लिए लगातार प्रयास में हैं तो इसका मतलब हमारे जो समण लोग हैं वो इखटे नहीं हैं यह बात हमने सुविकार कर ली कि हमारे जो समण लोग हैं वो इखटे नहीं है जो नए साथ ही यहां आए होंगे वो समण सब्द को समझ लें कि समण सब्द क्या है हमारा पहला नियम है केबल समण और केबल समण का मतलब है बहुत सिंपल सी भासा में भारत में अगर समझाएं किसी अंजारा आदमी को तो जो वमण नहीं है जो ब्रहमण नहीं है वो समण है इसको पाली में समण कहते हैं और समण को संस्काइप करके जो बदला गया जिसको आप संस्कत बोलते हैं भासा बोलते हैं उसमें इसको शिर्मन बोलते हैं और हिंदी में इसको समन बोल सकते हैं क्योंकि महालय का जो अर्थ है उसको नैसे लेते हैं तो समन या शिर्मन या समन ये जो सब्द है ये जो लोग हैं ये वो लोग हैं जो ब्रहमन नहीं है जो भमन नहीं है जो भमन नहीं है जो ब्रहमन नहीं है जो दुज नहीं है ये आगे समझना चाहे क्योंकि हम वमण के आने से या ब्रहमण के आने से भी पहले के लोग हैं जो भारत के ही रहने वाले हैं भारत के ही मुनलिवासी हैं भारत के ही बहुजन हैं भारत के ही हम उस समय सब जन थे सर्ब जन थे हम ही थे ब्रहमण वमण नहीं था तो कह सकते हैं कि मुलिवासी भारत का बहुजर और जिसको आज की भासा में या सम्भासा में स्से एस्टी ओविसी बोला जाता है हम वो लोग हैं तो वो लोग बिखरे हुए हैं बिखरे होने से अधिकार नहीं मिलते बिखरे होने से सुख नहीं मिलता बिखरे होने से विकास नहीं होता अलग लग रहेंगे उनको ना सुख मिलेगा ना उनका विकास होगा ना ही उनको स्रक्षा मिलेगी वो हमेसा पिटेंगे हमेसा मारे जाएंगे हमेसा उनका छिनेगा हमेसा वो रोते रहेंगे अलग लग वाले लोग सिर्फ रोते रहते हैं काम करते हैं जीकते हैं चलाते हैं उनका स मालिक हूं किसी मत के टीचर हों किसी मत के गुरु हों चाहे ब्यापारी हो indoor चाहे वो फक्कण हों कुछ भी हो जो अलग-अलग रहते हैं वो हमेसा पढ़ते हैं और जो एकड़े रहते हैं वो हमेसा पीटते हैं यह यह भी नातनियम है तो ये बात सब को समझ है कि अलग-लग रहने से नुक्सान होता है पर प्रियास इसका इखटा करने का कोई नहीं करता ऐसा नहीं है कि लोग प्रियास करने के लिए बात नहीं करते पर जो बात वो करते हैं उसमें वो खुद अपने आपको प्रिमुख रखते हैं लिए प्रियास उनके असफल हो जाते हैं तो यहां जो समढ़ सब्द है वो बिल्कुल किलियर है कि हम जितने भी लोग हैं जो बिखरे हुए लोग हैं उनको इखटा करना चाहते हैं इस उद्देश से के लिए हैं कि हम लोग सुखी रहे हम लोग हमारा विकास हो और हमारी सु बिख्रे हुए उनको कोन बिखे रहा है साधारण लोगों को तो कुछ पता रही नहीं जो लोग संग्ठणों में काम करते हैं जो कारे कर गया, विस्वास को लूट के लेगा, उनको पता है नहीं, तो जो लोग इखटा करने का काम करते हैं, जिनको हम नेतत करता बोलते हैं, जिनको नेता बोलते हैं, वो लोग विस्वास घात करते हैं, बहुत सारे नेताओं को ऐसा जान करके हम उनको कहते हैं, कि वो विस्वास हो गये होते ऐसा कैसे हो सकता है कि हमारे जासे साध़ना आद्मि को इखटा करने के लिए नेता कहे और नेता इखटा ना हो तो विश्वाशगात कों कर रहा है कौन धोका दे रहा है इस बात का एक line में हमको पता चल जाता है तो यहां जब हम इखटा करने की बात करते हैं, क्योंकि तूटे हुए हम सुईकार करते हैं, तो इखटा करने के लिए जब हम चलते हैं, तो इखटा होने की जो सबसे बड़ी बाधा और सबसे बड़ी परशानी आती है, वो यह आती है, कि लोग दूसरे को इखटा करना चाह उनको नेता मानों तो वो लोगों को इखटा करेंगे और ऐसे नेता 29 लाग है 29 लाग तो संख्ठन है अब एक एक में अगर तीन तीन वी नेता हो तो यह 60-70 लाग हो जाते हैं एक करोड से उपर हो जाते हैं यह लोग इखटा नहीं होने देते यह लोग हमको तोड़के रखते हैं इसका एक उधारन में आपको अभी ताजा ताजा का बताता हूँ नागपुर के अंदर एक व्यक्ति है विनोध अनवरत नाम के जैसा मुझे बताया गया मेरे पास एक फोन आया अलीगर से एक महिला का टीचर है वो नाम मुझे समय याद नहीं क्या था उनका उन्होंने कहा कि हमारा एक काईक्रम चल रहा है साम को आठ पर जुड़िए यह कारिक्रम है हम नीले जंडे की किरांती के वारे में आज का हमारा टॉपिक है डेले घंटे का कारिक्रम रहता है मैंने का भेंजी कोई सवाल जवाब ही होते हैं कहरे कोई क्वेरी हो तो पूछ सकते हैं अच्छी बात है आठ बज़े उनका फिर फॉन आया आप जुड़िए मैं उसमें जुड़ गया तेले घंटे तक एक बच के 35-35 मिट तक मैं आराम से उनको सुनता रहा वो अपनी बात कह रहे थे कुछ स्लाइड चला रहे थे और स्लाइड में जो वो बता रहे थे वो बता रहे थे कि कैसे डॉक्टर अंबेटकर को श्रुलकाष्ट नेता बनाय गया कैसे फिर नीली करांती में बदला कैसे उनको एक जात का नेता बनाया गया कैसे उनको स्लुकाष्टो का नेता बनाया गया जबकि वो अंतराश्टिय नेता थे ये बात हैं वो करती नहीं बीच बीच में बोलती रही भेंजी वो और लोगों से वो हाँ नामे जवाब लेती रही वो बोलती थी उसके बाद पूछती थी बताये ये बाद ठीक है या नहीं तो घृत Tsch Lex डे भी बहुत सादू बड़ी और जो कैता था कि ठीक नहीं यह यह तो उसक कहती आप आप बात करना आप बात करना मैं सारा देख रहा था लास्ट में उनकी स्लाइड आके रुकी नीला वो हमसे यह कैलवा रही थी कि नीला जंडा उसके बाद में भगवा जंडा उसके बाद में ट्राइकलर यानि तरंगा जंडा तो कौन सा इसमें जंडा आपको लगा पूरा उन्होंने जो बनाया उसके साफ से तो इस तरह की जो टेनिंग देते हैं वो आदा घंटे एक घंटे दो घंटे की टेनिंग चाहे वो सामान बेचने की हो चाहे वो लोगों का मत परिवरतन करने की हो चाहे वो अपना जो विचार है उसको इंप्लांट करने की अपने विचार को दिमाग में डालने की मीटिंग हो चाहे वो अपने संग्ठन को अपने नेतवत को ऊपर रखने की मीटिंग हो जो भी व्यक्ति मीटिंग लगाता है चाहे व्यपार की है चाहे मत की है चाहे धर्म की किसी भी तरह की है वो लाश्ट में अपने अब्जेक्ट पे आ जाता है अपने उद्देश से पाजाता है और एक डिल घंटे की महत के बाद में वो ये देखता है कि लोगों को मोटिवेट करने में या उनको एक तरह से हिपनोटाइज करने में उनको एक तरह से अपने किया तो हमने अपने कोशन करने सुरू किये हमने से पहले का बहेंजी आपने हमारा नाम पूछा पता बूचा पर हमें तो यह नहीं पता चला डिल घंटे में कि हम बात किस से कर रहे हैं और उनका संग्ठन है या नहीं है उनका क्या उदिस हो तो कि पर अपना परिशे भी हैं तो उन्हें का हम छे दिन वाद परिशे देंगे छे दिन वाद बताएंगे कि संग्ठन क्या है बड़े इची बात है कोई बात नहीं पहले हमको पहले पता देते हम तो पूछ बैठे फिर उन्होंने कहा कि आप टॉपिक के हिसाब से बात की तो हमने पूछा कि आपने करण की बात की थी इसमें भगवा भी आ गया तो हमने जब उन पर प्रेसंद पर प्रेसंद किये तो वह बिखर गए तो जो बहन जी जिन्नों ने इन्वाइट किया था वो कहने लगी आप चले जाईए अगर आपको पसंद नहीं है तो आप चले जाईए छोड़ दीजी आप तो हमने का बहन जी ये आपका प्रेट फार्म है या सामाजिक प्रेट फार्म है या आपका प्राइविट लिमिटेट प्रेट फार्म है क्या कि पसंद नहीं आए त चाहते हैं तो मना कर दिए कहलें हम यहां बहह नहीं करतें अरे बहह नहीं है तो हमसे क्यों पूछ रहे हो ऒचा है ठीक है यह नहीं आप अगर भेह नहीं करना चाहते हैं तो मना कर देते हमारे एक शंगीं भी थे उसlandर किरें occupства को लगा कि ये तो आदमी कुछ सवाल कर रहा है जवाब उनके पास थे रही तो वो विनोत अनुवरत पी आये मेरा मोबाइल जब तक आफ हो गया मैं बात नहीं कर पाया बात मैं एक और फोन आया साम को दुपर में फोन आया उनसे बात हुई मैंने उनसे कहा कि भाई देखो आप इस बात पर क्यों एडामेंट हो इस बात पर क्यों जिद्ध करते हो आपने जो स्लाइट दिखाई है आपने जो बात कही है जो आपका विचार है जो आपने बनाया है सिस्टम वही सही है आपका एक व्यक्ति या दो व्यक्ति या तीन व्यक्ति अगर इसको सही कहते हैं तो आपके लिए सही होगा ना मेरे लिए सही नहीं है मेरे लिए सही तब होगा जब आप मेरे प्रसनों के जवाब दोगे और वो जवाब मुझे लगे कि हाँ ये जवाब ठीक है आप जिनकी बात करते हो वो लोग तो सारे के सारे सवालों को जवाब दिया करते थे आप सवालों को जवाब ने दे रहे हमें कैसे पता चले कि ये बात ठीक है या खराब है हमने उनको ये भी कहा है कि आप आओ समर्ण संग के पेड़ फार्म पे सारे सवालों के जवाब समर्ण संग में होते हैं वीडियो में भी होते हैं पर आप सवालों के जवाब ने देना चाहेते तो आप यहां आए और आके देखिए कि कैसे होता यहां कोई चीज छुपा नहीं जाती मैंने उसे यह भी कहा है आप कोई रहसे में कारें कोई काम करें किस समाजी को तो वो जो वैक्ती थे, उनके बारे में نے कहा कि और आध किताब लिखी है, मैं भाय लिख़ेंगी, बहुत अच्छी बाते किताब लिखी है, पर हमारे तो जो अन्पड तोा थो किताब ओर वाल से ज़्याते विद्वार सब्सक्राइब है। किताब लिखने से आदमी ऑlles नहीं हो जाता हम यह नहीं कहते हैं पर आपको बुधी मानी समाज से आपको बुद्धी मानी का स्याव्टिक्र लेना पड़ेगा आप समाज को कोई प्रूडक्ट देते हैं समाज कोई बात देते हैं तो समाज की approval लेनी पड़ेगी संघ की approval लेनी पड़ेगी approval को लेता नहीं फूशता नहीं मैंने उसे कहा कि आऊ ना एक तारिक में आके देखो कि कैसे यहां house लगता है कैसे कोई बात कही जाती है कैसे नियरा बंता है पुराने सिस्टम से बनाते हैं मैंने उनको बहुत समझाया कि भाई व्यक्ति वादी नहीं चलेगा आप जो चेहरा बारवा लेके आते हो नाम लेके आते हो फिर अपने कमरे में पॉलिशी बनाते हो फिर कोई काईकरम बनाते हो उस काईकरम की एप्रूबर लेनी पड़ेगी सोसाइट इस यह जो ओवर कॉंफिडेंस है कॉंफिडेंस होना अच्छी बात है यह जो ओवर कॉंफिडेंस है कि मैं ही करूंगा मैं ही करूंगा अरे तो भाई कर लो ना पर एक वार समाज से एप्रूबर तो ले लो करना तो समाज के लिए हैं रहेगा तो साथ समाजी करेगा तो सम समाजी प्रैप्रूबल लेने कोई नहीं आता अपनी बात को करने कोई नहीं आता चार सवाल पूछ दो तो विखर जाते हैं चार सवाल पूछ दो तो कहते हैं जी आप पोर्टल छोड़ दीजिए जैसे उनके प्राइवेट लिमिटेड है अरे भाई आपको समाज से कितने सारे नेता आते हैं हम उनको नेता बनाते हैं अपना पैसा देते हैं अपना तन देते हैं मन देते हैं बुद्धी देते हैं धन देते हैं हम उनकी वावाई करते हैं जंडा उठाते हैं और फिर कुस दिर बाद हम यह उनको गाली बखते हैं अरे धोकेवाज निकल गय हैं तो इसमें मेरा दोस्त नहीं है अगर वो गूंगे बहरे हैं पर मैं गूंगा बहरा नहीं हूँ आपको मेरे सवाल के जवाब देना है तो करें यह हमें तो 47 आदमी चाहिए हमको आप जैसे आदमी नहीं चाहिए अरे भाई बुद्धी लगती है बुरा बनना पड़ता है सवाल जवाब करोगे तो किसी से भी सवाल करोगे तो सामने वाले के मन से तरण उतर जाते हैं हमसे सवाल कर दिया क्योंकि हर आदमी है राजा बना बैठा है हर आदमी अपनी बुद्धी का मालिक बना बैठाए हरा आदमी शेहंशा बना बैठाए जरा सवाल कर दो उससे तो उसको लगता है यह आदमी ठीक नहीं तो सवाल करता है तो सवाल करने वाली तो घर में जो बहु आती है वो भी अच्छी नहीं लगती क्योंकि उसकी अधिकार दवा रखे हैं. बहु आगे सवाल पूछ ले कि घर में यह क्या चला है, वो क्या चला है, किया रहे, चार दिन की बहु आई, और हमसे सवाल कर रहे हैं, उसे भी लोग पसंदी करतें, तो यह तो सामाजी काम है, तो हजार बार बताया, यह समस्या है, कि यहां व्यक्तियों के चेहरे नहीं चलेंगे समण संग किसी भी हलत में इन तरह के जो लोग है 39 लाग संग्ठन हैं जो अकले के लिए चलने हैं उनसे सवाल लगातार करेगा और यहां जो लोग जो बैठे हुए सुने हैं वो भी अपने अपने सवालों को निकालने बाहर और सवाल क करना शुरू करें लोगों से कि आखिर चल क्या रहा है संग्ठन पर संग्ठन आये जा रहे हैं संग्ठन पर संग्ठन आये जा रहे हैं और हमारा बेडा गरक पर बेडा गरक हुआ जा रहा है एक बात कि दूसरी बात